Hello दोस्तों, welcome back to my channel. Sunday की स्पेशल पिक में आप सभी का स्वागत है। स्टॉक का नाम तो आपने देख ही लिया होगा, ट्रिल, जिसे हम transformers & rectifiers के नाम से जानते हैं, और ये स्टॉक अपने लॉन्ग टर्म रेजिस्टेंस के पास आ चुका है। तो आइए देखते हैं क्या हम इस स्टॉक में इन्वेस्ट कर सकते हैं और अगर हाँ तो क्या है वो लेवल्स। अगर आपको नया डीमैट अकाउंट खोलना है दोस्तों तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में UPSTOX के लिंक पर जाकर आप अपना Free Demat Account खोल सकते हैं। तो दोस्तों मैं आपको ले आया हूँ transformers & rectifiers INDIA LTD के वेबसाइट पे। वैसे तो ये कंपनी क्या करती है इनके नाम में ही लिखा है और आपको पता भी चल गया होगा ये कंपनी TRANSFORMERS बनाती है, बट यहाँ पे इनके और भी प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज है। मैं आपको अर्ज करूंगा कि इनकी वेबसाइट पे आइएगा, इनकी पूरी डिटेल्स में यहाँ पर इंफॉर्मेशन ले लीजिएगा। अगर आप इन्वेस्ट कर रहे हो किसी कंपनी में तो ये करना बहुत जरूरी है। इनके अबाउट अस सेक्शन में यहाँ पर काफी सारी डिटेल्स दी गई है, प्रोडक्ट्स एंड सर्विसेज क्या है ये पता होना चाहिए आपको, तो इसलिए इनकी वेबसाइट पे आइएगा, कंपनी क्या कर रही है, इनके फ्यूचर प्रॉस्पेक्ट्स क्या है ये जान लीजिएगा, उसके बाद कंपनी में इन्वेस्ट कीजिएगा। ठीक है, तो अब चलते हैं टेक्निकल पार्ट पे। दोस्तों हम लोग आ चुके हैं transformers & rectifiers LTD के वीकली चार्ट्स पे और इस हफ्ते की क्लोजिंग जो है ये 31.20 पैसे की आ चुकी है। इस स्टॉक ने पेंडेमिक से लेकर अब तक एक बहुत ही अच्छी ग्रोथ दिखाई है, क्योंकि पेंडेमिक में इस स्टॉक ने 4.95, 4.90 के आसपास के लोज बनाए मार्च 2020 में, और उस दिन से अब तक की स्टॉक देखिए हायर हाई और हायर लोज बनाता जा रहा है। यहाँ पे आपको एक चीज दिख रही होगी कि ये स्टॉक देखिए बड़ी मूव के बाद कंसोलिडेट करता है, वापस एक बड़ी मूव के लिए रेडी हो रहा है। तो यहाँ पर देखिए बड़ी मूव के बाद कंसोलिडेशन यहाँ पर चल रही है अभी, और अभी ये रेडी हो रहा है एक बड़ी मूव के लिए। तो लेवल्स मैं आपको बताने वाला हूँ, उससे पहले इस स्टॉक की हिस्ट्री देख लेते हैं कि अब तक इस स्टॉक ने कैसे परफॉर्म किया है। अगर आप इसका लॉन्ग टर्म चार्ट देखोगे, लाइफ टाइम हाइज अगर आप देखोगे तो 91 रुपीस के आसपास के लाइफ टाइम हाइज रहे हैं 2008 में, और उसके बाद ये स्टॉक नीचे फिसल गया था और इसका लोअर एंड जो है आप कह सकते हो कि 5-6 रुपए 7 रुपए है, और ऊपर की तरफ ये स्टॉक देखिए वीकली क्लोजिंग जो है ये 48 के ऊपर नहीं दे पा रहा है, 45, 46, 47 रुपीस तक आता है। उसके बाद ये स्टॉक वापस नीचे एक डाउन ट्रेंड में चला जाता है। 2-3 बार ये लेवल्स टेस्ट हो चुके हैं 2008 में, उसके बाद 2010 में, और उसके बाद देखिए 2017 में बहुत बार इस स्टॉक ने ये लेवल्स टेस्ट किए और उसके बाद ये स्टॉक वापस नीचे फिसल गया था। तो यहाँ पर देखिए अब ये स्टॉक वापस ऊपर की तरफ आ रहा है, तो हो सकता है ये जो लेवल्स हैं वापस टेस्ट हो, बट कौन से लेवल्स पे हमें बाय करनी है वो देख लेते हैं। कई दोस्त जो है ये वीडियोस तो देख रहे हैं लेकिन सब्सक्राइब नहीं कर रहे। अगर आपको मेरी वीडियो थोड़ी भी इंफॉर्मेटिव लग रही है या फिर आपको ऐसे ही मल्टीबैगर जानने हो तो आप मुझे सपोर्ट कर सकते हो। इस आई बटन पे क्लिक करके मेरे चैनल को subscribe and bell notification on कर लीजिए, ताकि आपको मेरे चैनल से रिलेटेड सारे अपडेट्स टाइम टू टाइम मिलते रहे और मुझे भी मोटिवेशन मिलती रहेगी आपके लिए ऐसी अच्छी वीडियोस बनाने के लिए। तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए। तो दोस्तों हम लोग आ चुके हैं transformers & rectifiers LTD के टेक्निकल पार्ट पे, जहां पर मैं आपको लेवल्स बताने वाला हूं। बट उससे पहले एक इंपॉर्टेंट चीज और एक बार मैं आपको बता देता हूं ताकि आपसे ये मिस ना हो।
वीडियो आप स्किप मत करो क्योंकि मैं आपको वीडियो के बीच में बहुत सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स बताते रहता हूँ ताकि आपसे ये पॉइंट्स जो है ये मिस ना हो। इसलिए मैं आपको दोबारा ये बता रहा हूँ कि ये स्टॉक जो है एक हायर हाई और हायर लो वाला पैटर्न मेंटेन रख रहा है। यहाँ पर देखिए बड़ी मूव के बाद ये स्टॉक में कंसोलिडेशन आता है, वापस एक बड़ी मूव आई, कंसोलिडेशन हुआ, एक बड़ी मूव के बाद ये कंसोलिडेशन फ़ेज़ चल रहा है इसका। तो यहाँ पर इस फ़ेज़ में अगर आप इसमें बाइंग कर रहे हो तो ये एक बहुत ही अच्छी अपॉर्चुनिटी है। तो आप लेवल्स क्या है वो देख लेते हैं। देखिए स्टॉक एक बड़ी मूव दी थी स्टॉक ने जुलाई महीने में जो कि 37.60 तक थी और इसके बाद एक कंसोलिडेशन फ़ेज़ में आ गया है। तो अब ये लेवल्स जो है यहाँ पर आपको जानने होंगे कि ये लोअर एंड जो है इस स्टॉक का ये 24 या 25 है, क्योंकि यहाँ पर इस स्टॉक ने दो तीन बार 23.60 के यहाँ पर देखिए लोज लगाए अगस्त महीने में। उसके बाद अक्टूबर महीने में इस स्टॉक ने 24.30 के लोज लगाए और उसके बाद वाले वीक में ही इस स्टॉक ने देखिए एक अप मूव दे दिया है 34 तक। यानी कि इस स्टॉक में यहाँ पे देखिए बाइंग आती जा रही है, लोअर लेवल्स पे बहुत अच्छी बाइंग हो रही है और ये स्टॉक जो है ये छब्बीस रुपए पच्चीस रुपए के नीचे क्लोजिंग नहीं दे पा रहा है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और ऊपर की तरफ जो रिजेक्शन का काम कर रहा है ये 35 36 के लेवल्स है, क्योंकि यहाँ पर बहुत बार इस स्टॉक ने इन लेवल्स पे आके रिजेक्शन लिए है और उसके बाद ये स्टॉक नीचे आया है। तो यहाँ पे देखिए 35 या 36 ये लेवल्स बहुत क्रूशियल होने वाले हैं TRANSFORMERS & RECTIFIERS में। अगर ये स्टॉक 36 के ऊपर निकलता है या फिर क्लोज दे देता है वीकली बेसिस पे, तो यहाँ पर एक मेजर ब्रेकआउट आपको देखने को मिल सकता है जो इस स्टॉक को 45 से लेकर 50 तक ले जा सकता है। जो इसकी यहाँ पर देखिए प्रीवियस हाइज है अप्रैल 2017 के, यहाँ पर देखिए 46 के आसपास, 47 रुपीस के आसपास के हाइज हैं। तो यहाँ पे 45 से 50 के बीच में स्टॉक वापस जा सकता है। तो यहाँ पे 36 के ऊपर क्लोज आने का इंतजार रहेगा मेरा, या फिर आप लोअर एंड पे इसे बाय करने का सोच रहे हो तो 28 से 30 की एक बहुत ही अच्छी बाइंग रेंज है स्टॉक में। तो यहाँ पर इन लेवल्स पे आप इसमें बाइंग कर सकते हो, ठीक है। तो ये लेवल्स है मेरे ट्रिल में। लोअर एंड पे अगर ये स्टॉक आता है तो 28 के आसपास आप इसमें बाइंग कर सकते हो, 28 से 30 के बीच में। ऊपर अगर ये 36 के ऊपर निकलता है तो आपको 45 से 50 के टारगेट्स इस स्टॉक में आते हुए दिख सकते हैं। तो यहाँ पर आपको थोड़ा पेशेंस रखना पड़ेगा, ऐसे नहीं है कि तुरंत ये स्टॉक आ जाएगा। मैं एक दो दिन का आपको बता रहा हूँ, ये ट्रेड बिल्कुल भी एक दो दिन का ट्रेड नहीं है। यहाँ पे पेशेंस रखना होगा। थोड़ा मीडियम टू लॉन्ग टर्म का मेरा टारगेट है, मेरा नजरिया हमेशा थोड़ा पोजिशनल होता है, तो इस बात का आप जरूर ध्यान रखना। तो ये थी मेरी आज की वीडियो दोस्तों, आई होप आपको वीडियो पसंद आई है, और अगर पसंद आई है तो प्लीज लाइक का बटन दबा दीजिएगा एंड कमेंट सेक्शन में मुझे लिख करके जरूर बताइएगा आपको ये वीडियो कैसा लगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए stay safe and have a good day. Thank you.